हेलो एवरीवन, आपके स्वागत है Usha Home Kitchen में। आज baigan की न्यू recipe लेकर आई हूँ। इसके लिए हम दो लाल बैगन लिए हैं। आप कोई भी बैगन ले सकते हैं, लाल, काला, हरा। सबसे पहले इस बैगन को हम छील लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से। दूसरा बैगन भी हम इसी तरह से छील लेंगे। तो देखिए हमने दोनों बैगन को छील लिए हैं। इसके बाद एक बैगन लेंगे और इसे प्लेट या चॉपिंग बोर्ड पे रख के चाकू से पतला पतला लंबा लंबा कट कर लेंगे। ध्यान में रहे चाकू हाथों पे ना लगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से डंठल की तरफ ज्वाइंट रहे और बाहर की तरफ खुला। अब बैगन को दूसरी तरफ पलट लीजिए और इसे पतला पतला लंबा लंबा कट कर लीजिए। देखिए बिल्कुल इस तरह से। देखिए दूसरा बैगन भी हम इसी तरह से कट कर लेंगे। जैसे आलू के फ्रेंच फ्राई के लिए हम कट करते हैं लंबा लंबा पतला पतला। देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमने कट कर लिए हैं। इसके बाद एक बाउल में पानी लेंगे और इसमें एक चम्मच नमक डालकर मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें बैगन को डालकर इसके ऊपर से कोई भारी बर्तन रख देंगे ताकि बैगन पानी में अच्छे से डूबा रहे। तब तक इसका घोल तैयार कर लेते हैं। घोल के लिए एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून गोल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और दो से तीन चम्मच पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। आप कॉर्नफ्लोर के जगह अरारोट भी डाल सकते हैं। इसके बाद बाइंडिंग के लिए एक चम्मच मैदा डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स ना रहे। तो देखिए हमें बिल्कुल इस तरह का घोल चाहिए। बैगन को नमक के पानी में डुबाए दस मिनट हो गए हैं। बैगन बिल्कुल काले नहीं पड़े हैं। अब इसे पानी से निकालकर किचन टॉवल पर रख देंगे और नैपकिन से इसे अच्छे से इसका पानी सुखा लेंगे। ध्यान में रहे इसका लच्छा टूटे ना। इसके बाद बैगन को मसाले के अंदर डिप करेंगे और एक चम्मच से मसाले को लेकर बैगन के ऊपर डालेंगे ताकि हर एक लच्छे के ऊपर मसाले अच्छे से लग जाए।
इसके बाद एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स लेंगे और बैगन को इसमें डाल देंगे। इसके ऊपर ब्रेड क्रम्ब को अच्छे से लगाएँगे ताकि एक एक लच्छे के ऊपर ब्रेड क्रम्ब अच्छे से कोट हो जाए। तो देखिए हमने लगाकर एक प्लेट में रख लिए हैं, बिल्कुल इस तरह से। अब चलते हैं गैस की तरफ। हम तेल को अच्छे से गरम कर लिए हैं। अब इस तेल के अंदर बैगन को डाल देंगे और अच्छे से दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। ध्यान में रहे तेल अच्छा गरम हो, नहीं तो बैगन नरम पड़ जाएँगे और ऑयली हो जाएँगे। एक तरफ हल्का गोल्डन होने के बाद दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी दो से तीन मिनट तक इसे फ्राई कर लेंगे। छोलनी के मदद से इसे लच्छे को फैलाते हुए हम बैगन को क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिए हैं। देखिए अब इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे। देखिए कितना प्यारा कलर इस बैगन में आया है। दूसरा बैगन भी हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इस बैगन को भी हमने फ्राई कर लिए हैं। थोड़े देर इस तरह से रखेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल बाहर निकल जाए। अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इस recipe को हमने बैगन फिंगर फ्राई नाम रखे हैं। आप इस recipe को क्या नाम दीजिएगा कमेंट में ज़रूर बताइए। आप लोग को एक तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। फ्रेंड्स, एक बार आप लोग मेरे तरीके से इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स, अगर ये मेरी बैगन फिंगर फ्राई आप लोग को ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you friends.